पुत्र राम प्राथन दिग्विजय यात्रापूर्ण होने को है प्रात लक्ष्मन भरत यग्यपूर्ण आहुती एवं हनुमान सहित सेना के स्वागत के समस्प्रभंध शिक्र कीजिए स्वामी हनुमान एवं उनके साथ अंध्य योध्धाउं और सेना ने राम काज को पूर्ण करने का संकल्ब पूर्ण कर ही लिया हां देवेश्वरी ब्रभू श्री राम के इस प्रथम आश्यमे द्याग्य में अनुमान के प्राख्रम के कारन सभी प्रमुक्र भुपतीय ने तो श्रीराम की अधिनतम स्विकार की उनके साथ दिव्य शक्तियों में भी प्रभू श्री राम की प्रभूता स्थापित हुई अर्थात स्वामी यग्य की पूर आहुती के साथ राम राजे के स्थापना के पश्चाद मुझे आशा है कि अब राम राजे की शांती को भंद करने वाला कोई और स्थेश नहीं होगा जब तक निकोंग जीवित है राख्षसी सोच कभी अपनी पराज़ स्विकार नहीं करेगी जे श्री राम जे श्री राम जे श्री राम जे श्री राम हरुमान जी सब को लेकर आगा है भ्रीया जे श्री राम जे श्री राम की श्राइब प्रभू श्री राम की जैए! श्री राम राज की जैए! श्री राम स्वागत को अकुलाई जन जन मार्ग अवध आच्छा दित सुमन धोल नगाडे बाजे धम धम पूजत अश्व स्वयम श्री रामा आरती सीता की हनुमाना पूश्कल शत्रो घन आभारी रानिया दो को सत्तारी पूश्कल भरत विहल हो आए पावन तनय और राम लगाए राम सिया राम सिया राम जै हनुमान ये गाथा महबल हनुमत की रुचिकर लीला राम भगत की जै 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 रगुजंदन राम जै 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 महबल हनुमान महाराज राम आज से आप चक्रवर्ती सम्राइब रात हुए प्रभूश्री राम की मैं आयोध्या नरेश राम धन्यवाद करता हूं सभी माननिय राजाओं का जिनोंने अधीनता सविकार की किन्तु मैं उन्हें ये स्पष्ट करना चाहता कि अधीनता का आर्थ पराधीन होना ना समझे अपितु स्वयम को धर्म के अधीन समझे इस अश्वमेक यग्य का उतेश अधर्म की पराधीनता को समाप करके धर्म के राज्य की स्थापना करना है आता है आप सब धर्म का पालन करते हुए अपना राज्य अपनी इच्छा अनुसार चलाने के लिए पूर्णते अस्वतंत्र हैं मैं अपने अनुज शत्रुगन का भी धन्यवाद करता हुए जिन्होंने इस अभियान का नेत्रत बड़े विवेक और वीर्ता के साथ सम्भाला एवं अपने दाइत का भली भाती निर्वाद किया भाया मैंने जो कुछ भी किया है आपके प्रताप से ही किया है मैं कुमार पुषकल का भी धन्यवाद करता संपूर्ण यात्रा में अनेकों बाधाय आए किन्तु कुमार पुषकल ने बड़ी वीर्ता और अधिक्ता के साथ उसका सामना किया है एवं अपने सहयोगियों की सहायता से उन बाधाओं पर विजय प्राप्त की और मैं अपनी सेना के उन वीर सैनानियों का भी आभारी हूँ जिन्होंने फग फग पर आने वाली कठिनाईयों को सहते हुए धूप, वर्षा एवं प्राकृतिक आपदाओं एवं आसुरी विपत्तियों का सामना करते हुए भी इस अभियान को पून किया अब उनके बारे में क्या कहूँ जिनके कार्यों की व्याख्या करने के लिए बर्ण माला में अक्षर भी कम पड़ जाए जो मेरे अभिन सखा अनुपम सेवक एवं श्रेष्टतम भक्त है उनके बिना तो राम काज कभी पून ही नहीं हो सकता सत्य कहूँ तो उनके बिना मैं भी पून नहीं हो सकता मेरे परम प्रिय मित्र केसरी नंदन आँजनय हनुमान भक्त श्रो मन हनुमान की राम दूत हनुमान की संकट मोचन महाबली हनुमान की प्रभू इस तुछ सेवक का इतना मान प्रभू सत्य तो ये है कि हनुमान की संपूर्ण शक्ति आभी की भक्ती है हनुमान का बल है आपका राम नाम हनुमान के प्राण है आपका श्रिवीग्र जिसका मेरे हृदय में वास है जिसने बड़ी से बड़ी आपदाओं का सामना करके भी मेरे प्राणों के रक्षा की प्रभु राम से ही तो हनुमान है जहां राम नाम नहीं वहां हनुमान भी नहीं राम पिना क पिजों क छुनाही सोई हनुमत बिन्रघुराई महावीरासम भक्त नाभूपर राम काज हे तू सजात पर राम सिया राम सिया राम जै हनुमान ये क्या हो रहा है जैसे धर्ती डगमगा रही है कस्माति अभूकमपन कस्माति यहां ये बोचाल क्यों आने लग हमने पूल पवित्रता और विधी विधान से चक्रवर्ती समराट का राज्टिलग किया है फिर ये प्राकिर्ति काप्दा कैसे आने लगी गुरुदेव वशिष्ट मुझे तो ये प्राकिर्तिक आप्दा नहीं कुछ और ही प्रतीत हो रही है मैं अभी बाहर जाकर देखता हूँ कि इस भूकमपन का केंद्र कहा है और वहां क्या हो रहा है जै श्री राम प्रतीत हो रहा है यही है भूकमपन का केंद्र कुछ तो बड़ी हल्चल हो रही है धर्ती के भीतर क्या हुआ हरुमांजी क्या है यहां क्या ही कोई आतुर शक्ति तो नहीं जो पाता लोग से यहां चलिया है कुछ तो है लक्षमन भईया जो बाहर आने को आतुर है कौन हो तुम यहां आने का दुस्टा हस कैसे किया तुमने प्रभू शिरीरा विभीषण जी विभीषण जी आपको इस प्रकार यहां आने की क्या वश्चक्ता पड़ गई एई संकर्मोचल एई महाबली मुझे शिक्र प्रभू शिरीराम के पास ले चलिये विभीषण जी प्रभू शिरीराम ने आपको भ्राता समान ही माना है आप प्रभू के श्रेष्ट भक्त भी है फिर आपको प्रभू से कैसा संकोच विभीषण जी आपकी जो भी दुविधा है शिष उठाकर ने संकोच कहिए जो राजा अपनी प्रजा को संकर्मोच चूड़ के चला आया हो उसका शिष कैसे उठ सकता है अर्थात लंका पर कोई संकटा है विभीषण जी हाँ प्रभू लंका बाप के आधिन नहीं रही अब वहाँ धर्म का नहीं बाप का पुना राज्य शुरू हो गया है ये कैसे हुआ क्या हुआ स्पश बताईए विभीषण जी प्रभू कुम्ब करण के पुत्र निकुम्बने राज्या दिया लिया है और मुझे निकुम्बने हाँ अनुमान और मुझे कायरों की बाती वहाँ से पलायन करके यहा इस्तिति को भाब कर यदि कोई राजा दूसरे राजा से सायता मांगता है तो उसे कायर ने बुद्धिमान कहते हैं कम सामर्थे होकर भी मही रहकर सामना करने वाला मुर्ख तो होता ही है और उसकी मुर्खता के कारण वो अपने और अपनी प्रजा दोनों के प्राण संकट में डाल लेता है किन्तु निकुम्भ ये कैसे कर सकता है उसे तो हनुमान जी ने युद्ध में मार दिया था और अंतरिक्ष की अतल गहराईयों में फैक दिया था निकुम्भ को वर्दान प्राप्त है कि वो किसी भी प्रकार मृत्यू को प्राप्त नहीं हो सकता जब तक उसका शीश उसके धड़ से विलग ना हो जाए तब तक वो बार बार अधिशक्ति चाली बनकर सामने आएगा उसकी माता ने भी उसकी साहेता की उसकी माता अर्थात कुमकर्ण की पद्नी हाँ हनुमान अपनी माता के उक्साने पर वो सीथे लंका चला आया उसकी माता भी उसके साथ थी भावी श्री क्या हुआ इस राज सिंगासन के वास्तविक अधिकारी महाबली निकुम को देखकर भैवीत हो गए द्रोई काका विवीशन निकुम तुम्हारा ये दुष्चाहस ता निकुम बंदी बना लो इसे निकुम्ह के पास सबकी सोच को परिवर्थित करने की विलक्षन मायावी शक्ती है वो इसी शक्ती से संसार में राक्षसी सोच का विस्तार करना चाहता है महराज सुमद के राज में तो उसने अपनी इस शक्ती से सबको ही निद्रा मगन कर दिया था मैं भी शीगरी समझ गया था कि उसने अपनी माया से सबकी बुद्धी को ब्रहमित कर दिया अता मैंने शीगरी अपनी तलवार निकाली किन्तो उसने अपनी मायावी शक्ती से मुझे नियात्ता कर दिया और बार-बार मायावी शक्ती का प्रहार किया देखा माता ये मुकुट भी जानता है कि कौन है इसे दारण करने योग है इसलिए ये स्वैम ही मेरे पास चलाया पाप का विस्तार हो कि अधर्म की जय हो हाँ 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 लंका के सबसे बल्वान महावली कुम्बकरन के फुत्र हो तुम निकुम्ब इसलिए यहां के राजा बनने योग्य मात्र तुम ही हो विभीशन जैसा कुलगाती नहीं निकुम्ब विभीशन गुप्त मागर से भाग निकला है यदि वो पुनाराम से जा मिला तो अनर्थ हो जाएगा मैं तो आपकी शरण में सुरक्षित हूं प्रभू किन्तु लंका में निकुम्ब ना जाने क्या क्या मेरी परिवार और प्रजा पर पत्याचार करेगा निकुम्ब से उनकी रक्षा कीजिए प्रभू महाँ पापी है निकुम्ब विभीशर जी प्रभू श्री राम की शरण में आने वाले का सदैव ही कल्याण होता है प्रभू उस पापी को दंड अवश्य ही देंगे आप चिंदा ना करें विभीशर जी मैं स्वयम अपने भ्रादाओं के साथ और अनुमान को साथ लेकर आपके साथ लंका चलूँगा और आपको आपका राज्य बापस दिलवाऊँगा निकुम्ब ने स्वयमी आमंत्रण दिया है अपनी मृत्यू को लंका राक्षासों की थी और सदेव रहेगी राक्षासों का संगारक राम हमारा शत्रु है उसकी अधीनता हम कैसे सुईकार कर सकते हैं? कभी नहीं! राक्षवीरों मैं महाबली कुमकन का पुत्र निकुम्ब आपका समस्त राक्षासों का खोया हुआ गोरव वापस लाऊंगा केंटो! ये तब ही संभवोगा जब आप सब मेरा साथ देंगे बोलिए! देंगे मेरा साथ! हाँ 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 मैं राम शिकार नहीं! राम हमारा शत्रु है! उसकी दास्ता हम नहीं करेंगे! रक्षा बलवान है! महान है! बलवान किसी के अधीन नहीं रहते! मैं आप तब को विश्वास दिलाता हूं कि फिर से हमारा समय आएगा! पूरी दर्ती पर हमारा राज होगा, तीनों लोकों पर रक्ष-पर्चम लहराएगा, तीनों लोकों पर अकाष में हमारा ही सूर्य होगेगा बोलो किसका सूर्य होगा आकाश पर किसका सूर्य होगा आकाश पर ये क्या अकस्माती अंदगाल अब कौन आ गया यहाँ ये तो वही वानर है इसी ने लंका जलाई थी अनुमान संकट के स्थिती में यदि बल कारे ना करे तो बुद्धी का प्रयोग कर उस संकट को टाला जा सकता है